नमस्कार, हमारी खास पेशकश शख्सियत में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ अनन्या चतुर्वेदी और हमारे साथ आज स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर रोहित जोशी, जो कि एक न्यूरोलॉजिस्ट हैं। उनसे हम जानेंगे आज तमाम बातें न्यूरोलॉजी के बारे में भी, साथ ही कोरोना के बाद जो कुछ हुआ उसके बारे में, और साथ ही जानेंगे उनकी शख्सियत के बारे में। सर, बहुत स्वागत है पहले तो कार्यक्रम में आपका।
Thank you very much.
Uh, sir, सबसे पहले मैं शुरुआत करना चाहूँगी कि डॉक्टरी में इंटरेस्ट कैसे जागा। सबसे पहली चीज़ यही रहेगी, क्योंकि फिलहाल अगर देखा जाए तो नीट हो या फिर I A I P M T हो, तब पहले चलता था, तो कहीं ना कहीं एक डर रहता है बहुत ज़्यादा कि कैसे बनेंगे, क्या बनेंगे, और फिर उस करियर को चूज़ करना ही बड़ा ऑप्शन हो जाता है।
जी। जी जी। हाँ, ये एक ऐसा सवाल है का मुझे सोचने में थोड़ा मजबूर किया आपने कि कब से मैंने ये एक्चुअली सोचा कि मैं डॉक्टर बनना चाहूँगा। तो I think जब मैं शायद एट्थ में था, uh, मैं भोपाल में ही पैदा हुआ और यहीं से यहीं पे बड़ा हुआ। उस ज़माने में कैंपियन स्कूल एक बड़ा स्कूल था, तो उसमें मैंने वहीं से मेरी स्कूलिंग हुई और मेरे ख्याल से एट्थ में मैंने शायद डिसाइड कर लिया था कि मैं डॉक्टर ही बनूँगा। उस समय एट्थ में भी सब्जेक्ट्स डिवाइड हो जाते थे, तो तभी से मैंने बायोलॉजी लिया और डिसाइड किया कि डॉक्टर बनूँगा।
सर, बायोलॉजी से में देखा जाए तो बहुत लोग लेते हैं हमेशा कि इलेवन ट्वेल्थ में बायोलॉजी कर लिया, लेकिन उसके बाद कहीं ना कहीं स्ट्रीम छोड़ देते हैं, एग्जाम काफ़ी टफ होता है। तो प्रिपरेशंस के लिए अगर आप शेयर करें अपना एक्सपीरियंस, क्योंकि आप भी एक स्टूडेंट रहे हैं एक टाइम पे।
हाँ, उस समय जब हमारा टाइम था तो दो ही फील्ड ज़्यादा लोग चूज़ करते थे, या तो मेडिकल होता था या इंजीनियरिंग होता। आज एकदम चेंज हो गया है ना, आज तो बहुत सारी फील्ड्स हैं, आपका ब्रॉडकास्टिंग में है और दूसरी काफ़ी ऑप्शंस अवेलेबल है करियर के लिए। आ, उस समय बड़ा सीमित था ये दायरा और ज़्यादातर सोच परिवार में आ, जो होती थी वो डॉक्टर या इंजीनियर की होती थी। पर हाँ, उस समय सीए भी बनते थे, जज भी बनते थे, पर हमारी जो अपब्रिंगिंग हाँ वो रहता था।
क्रेज एक जो है मेडिकल का ज़्यादा था, मेडिकल इंजीनियरिंग का ज़्यादा था।
और कुछ मेरे परिवार का बैकग्राउंड कुछ ऐसा रहा, हमारे नाना घर में काफ़ी डॉक्टर्स थे, तो वो भी कुछ मुझे प्रोत्साहन मिला वहाँ से भी। और हाँ, फिर प्रिपरेशन जो एक्चुअल प्रिपरेशन चालू हुई थी वो हमारे ज़माने में इलेवेंथ होता था, ट्वेल्थ नहीं होता था। और हम लोग उसके बाद एक साल हमें बीएससी करनी पड़ती थी।
ओके सर जी, इसी के बीच में एक छोटा सा कि आपने बताया कि बीएससी करनी पड़ती थी, इन सब के बीच में आपका मोटिवेशन फैमिली से कैसा था, मतलब कैसे सब?
तो फैमिली से पूरा मोटिवेशन था, और फादर फादर मदर कहें, मेरे बड़े ब्रदर कहें, दादाजी कहें, आ, पूरी तरह से वो चाहते थे कि आ, मैं डॉक्टर बनूं और पूरी तरह से मुझे सपोर्ट मिला। वो उसमें तो कोई शक है ही नहीं, दो राय नहीं है। और उसी हिसाब से फिर हमने पढ़ाई करी, पूरा सपोर्ट रहता था टाइम की तरफ।
एक बार मुझे याद नहीं है कि ऐसा कुछ कहा गया कि तुम ऐसा नहीं करो, ऐसा करो। मुझे पूरी आज़ादी थी, मुझे जो चूज़ करना था मैंने करा और उसी हिसाब से प्रिपरेशन किया। तो पीएमटी होती थी हमारे टाइम पे, तो बीएससी भी करना ज़रूरी था, तो उसके बाद ही हम अप्लाई करते थे पीएमटी के लिए। इंजीनियरिंग उस समय इलेवेंथ के बाद ही डायरेक्ट हो जाती थी, तो मेडिकल में जाना है तो आपको बीएससी पार्ट वन तो एटलीस्ट करना ही है। तो फिर उसी दौरान प्रिपरेशन चालू हुई और फिर आ, स्कोर अच्छा आने से भोपाल में ही एमबीबीएस करा मेडिक गांधी मेडिकल कॉलेज से। फिर वहीं से आगे एमडी करा पीडियाट्रिक्स में और उसके बाद फिर विदेश जाने का मौका मिला तो वहाँ से कुछ डिग्रीज ली। तकरीबन हम लोग वहाँ की भी ट्रेनिंग मेरी छः सात साल की है। फिर वहाँ से डिग्री ली, वहीं पे काम किया, ऑक्सफोर्ड जैसे शीर्ष यूनिवर्सिटी में काम किया, वहाँ न्यूरोलॉजी की, पीडियाट्रिक न्यूरोलॉजी की ट्रेनिंग ली और फिर वापस एक जो सर्कल ऑफ लाइफ होता है उस हिसाब से वापस अपनी मातृभूमि, जन्मभूमि, कर्मभूमि बन गई है, तो उस हिसाब से वापस भोपाल आ गए।
बिल्कुल, कर्म भूमि पे आ गए। सर यहाँ पे आपने जो शेयर किया कि एक लंबा सफ़र रहा आपका एक डॉक्टर बनने तक का।
जी।
डॉक्टर बनने के बाद फिर जो अभी फ़िलहाल के यानी तब के और अब के बात करें तो कोरोना पैंडमिक बहुत लंबा आया हमारे बीच में, तब से अभी तक ऐसा कोई नहीं पैंडमिक आया था कि जिसमें मेडिकल के लिए इतना वो हो जाए।
जी हाँ।
तो उस वक्त से यानी कि जब आप नॉर्मल डेज चल रहे थे उस टाइम में आप पेशेंट को देखते थे और जब कोरोना के वक्त में पेशेंट को देखना पड़ा तो ये जो एक डॉक्टर्स के लिए अलग एक्सपीरियंस था, ये कैसा रहा आपके लिए, साथ ही आपके साथियों के लिए?
हाँ देखिए, कोरोना की जो इनिशियल अंडरस्टैंडिंग थी वो लोगों में थी नहीं, हमें भी नहीं थी, क्योंकि पहली बार इस तरह का पैंडेमिक आया और जो अपन को जो news मिल रही थी वो जिस हिसाब से वेस्टर्न वर्ल्ड में जब पहले चालू हुआ था कोरोना का इफेक्ट, कोविड का जो पैंडेमिक स्टार्ट हुआ था, तो वहाँ से कोई इंकरेजिंग news नहीं आ रही थी, सब बहुत ही भयभीत थे। और एक तरह से जो फिर सिचुएशन बनी, लॉकडाउन चालू हुआ, सब में एक एक तरह का डर बैठा। तो हम भी आम आदमी हैं, देखिए पहले डॉक्टर होने के साथ साथ आम आदमी भी हैं, तो एक भय हमारे अंदर भी था और हमें भय थोड़ा सा ज़्यादा इसलिए था क्योंकि हमें एक डायरेक्ट कांटेक्ट रहता था। हमें मालूम है कि हमें एक नॉर्मल आदमी से हमारा इंटरेक्शन नहीं होने वाला है, वो एक सिक आदमी से, हमें सिक आदमी का हो, बच्चा का हो, जो भी जिसको पेशेंट का हो, तो उससे हमारा इंटरेक्शन हो। हमें ये मालूम था कि उसमें कुछ न कुछ बीमारी है इसलिए हमारे पास आता है। तो, तो हमारे जो कांटेक्ट रहता था वो एक स्वस्थ आदमी से नहीं होने के बजाय एक अस्वस्थ आदमी से होता, तो खतरा रहता था।
खतरा बहुत बढ़ता था, बढ़ जाता है। हाँ।
उस समय कुछ ऐसी जानकारियां थी कि कुछ भी करो छूने से होता है, हाथ लगाने से होता है, कुछ उसने खा लिया आपने बाजार की चीज उससे भी हो रहा है, तो प्रिकॉशन सीख दिया तो वो तो खैर स्प्रेड होता था उससे, पर आ, जैसे कि लोग को चीज़ों से आपने पेन यूज़ कर लिया, वो इस तरह के वीडियो आते थे, आपको याद है।
इवन किसी ने बगल में छींक दिया तो उससे भी आज तो भी हो गया।
कुछ आपने अपनी बुकलेट पढ़ ली है, आपने उनकी फ़ाइल हाथ लगा ली तो उससे भी हो रहा है। तो ये सब चीज़ें थी तो डर तो था, ऑफ कोर्स डर था। पर हाँ ये ज़रूर था कि अब अपन काम नहीं करेंगे तो कौन काम करेगा? अपने पास कोई अगर मरीज़ आया तो अपन उसकी हेल्प नहीं करेगा तो कौन करेगा? तो वही सोच के हिम्मत बढ़ाई, लोग जो दूसरे साथी थे वो लोग भी आते थे हॉस्पिटल। हमने एक दिन दिन बंद नहीं करा हॉस्पिटल जाना, मैंने तो नहीं करा। मैं क्योंकि पीडियाट्रिक्स में इंटरेस्ट है, मैं पीडियाट्रिशियन हूँ बेसिकली, फिर न्यूरोलॉजिस्ट हूँ। तो उस दौरान जैसे आप सब जानते हैं लॉकडाउन एकदम से हो गया तो बच्चों में भी घर तक घर तक सीमित हो गए थे। तो बच्चे भी उस समय ज़्यादा संक्रमित नहीं थे, फर्स्ट वेव की बात कर रहा हूँ मैं।
हम्म।
तो इतने पेशेंट आते भी नहीं थे हमारे पास, पर हाँ हॉस्पिटल ज़रूर जाते थे।
हम्म।
अगर हॉस्पिटल जाना तो आपको एक्सपोजर रिस्क तो था।
जी।
तो हाँ एक उसी तरह से जाते गए, हिम्मत बढ़ती गई। साथ में जो साथी थे हमारे आ, वो भी आते थे, तो हमें लगता था ये आ रहे तो हम भी जाएंगे, ये कर रहे हैं तो हम भी करेंगे। तो बस इस तरह से चलता गया, अपने आप को बचाया, यूनिवर्सल प्रोटेक्शन लिया, प्रिकॉशंस लिए, इस तरह चलता।
वो सभी के लिए नया था वो समय I guess.
बिल्कुल सबके लिए नया था वो, बहुत चैलेंजिंग था, बहुत चैलेंजिंग।
डॉक्टर्स के लिए काफ़ी चैलेंजिंग चैलेंजिंग रहा है क्योंकि बहुत ज़्यादा हॉस्पिटल का माहौल बिगड़ता रहा था।
जो खासकर जो हाँ जो जिनने जो इंटेंसिव केयर में थे, जो दिन रात उनकी सेवा में थे, हम लोग का भी एक कंट्रीब्यूशन था, हमने भी काम किया, पर जो इंटेंसिव केयर जो रात दिन वहाँ लगते रहते थे उनको तो काफ़ी उनने चैलेंजिंग काम किया है।
चलिए सर, ये तो हो गई आपके करियर से जुड़ी बात। अब अगर हम यहाँ पर बात कर ही रहे हैं तो परिवार की बात आपने कही, तो परिवार में क्या मेडिकल बैकग्राउंड से आपके कोई है या फिर आपको लगा कि नहीं मैं डॉक्टर बन के दिखाऊंगा?
जी। हाँ नहीं, हमारे जैसे मैंने बताया, हमारे नाना घर के काफ़ी, मेरे नाना जी डॉक्टर थे, मामा डॉक्टर हैं, मासी डॉक्टर हैं। आम, इनका तो बैकग्राउंड है। मेरी वाइफ जो है वो डेंटिस्ट हैं, उनने भी ऑक्सफोर्ड से मेडिकल उसमें मैनेजमेंट में मास्टर्स किया है। तो हमारा मेडिकल बैकग्राउंड तो है फैमिली में, और उससे काफ़ी फ़र्क भी पड़ता है, सोच में फ़र्क पड़ता है, हिम्मत आती है एक दूसरे को जान के और सबके ओपिनियन लेके।
हम्म।
तो हाँ, मेडिकल बैकग्राउंड तो है फैमिली में।
तो सर मैं ये सवाल मैंने इसलिए आपसे पूछा कि अगर सभी डॉक्टर्स हैं मोस्टली अपनी फैम, आपकी फैमिली में, तो कोरोना काल में सभी डॉक्टर्स काम भी तो कर रहे थे, तो घर में क्या माहौल था?
हाँ, ये ज़रूर रिस्क है, ये आपने बिल्कुल सही है, आप मैं समझ नहीं पाया आप क्या पूछना चाह रही हैं मुझसे।
मैं बस यही पूछ रही थी, घर में माहौल कैसा रहा फिर उस वक्त में?
माहौल जी, तो हाँ उस समय मेरे साथ मेरे पेरेंट्स भी हैं, काफ़ी ओल्ड हैं वो। तो मेरे को यही लगता था कि मेरी वजह से उनको कुछ ना हो जाए, है ना। उस समय तो वैक्सीन भी नहीं आई थी,
हम्म।
तो कोशिश ये रहती थी कि उनको थोड़ा अलग ही रखें। हाँ क्योंकि हम लोग का एक फैमिली कुछ ऐसा है कि सब साथ में रहते हैं, एटलीस्ट डिनर तो साथ में ही करते हैं। पर वो उस उस समय से, वो समय ऐसा आ गया था कि सब थोड़े से डिस्टेंस में थे।
डिस्टेंस पे
तो पहला पहला एम तो मेरा यही था कि पेरेंट्स को बचाना है, उनको मतलब इससे प्रोटेक्ट करके रखना है, क्योंकि हम लोग तो जाते थे, वाइफ भी जाती हैं, हॉस्पिटल जाना था, मेरे को जाना रेगुलर था, तो मेरे कारण कुछ संक्रमण घर में ना आए, तो वो एक थोड़ा सा प्रोटेक्ट करके उनको रखा था।
सर यहाँ पे अब कोरोना काल की बात अगर हो रही है तो काफ़ी टेंशन जो है लोगों में रहा, प्रेशर लोगों में रहा है, इस पूरे उसमें डिप्रेशन का एक अच्छा खासा टाइम हमने देख लिया।
जी।
तो बच्चों पे आपने इतनी रिसर्च की है, बच्चों के आप पीडियाट्रिशियन रहे हैं, तो इसमें बच्चों में क्या इफेक्ट देखने को मिला फर्स्ट वेव में, सेकंड वेव में, अब इसके बाद जब वैक्सीन भी आ गई तब भी बच्चे जो है बहुत डिप्रेस दिखाई देते हैं, तो आपने क्या चेंजेस देखे अपने हिसाब से?
जी, अब कोरोना जो कोविड टाइम एक ऐसी चीज़ लाया है जो मैंने देखा है जिसका इम्पैक्ट अभी तक अपने तरफ अपनी अभी तक सामने नहीं आया है। आ, एक तो बीमारी का अपन ने देखा है कि, कि कितना बड़ा ह्यूज इम्पैक्ट अपनी इकोनॉमी पे पड़ा है, अपने रोजगारों पे पड़ा है, पर एक जो बीमारी का जो साइकोलॉजिक साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट है वो अब धीरे धीरे उभर के आ रहा है, जो मैं देख रहा हूँ, मेरी प्रैक्टिस में देख रहा हूँ, जिस हिसाब से कंप्लेंट्स लेके आ रहे हैं, चाहे वो बड़े हों, छोटे हों या एकदम छोटे बच्चे हों, तो इसका इम्पैक्ट पड़ा है।
हाँ।
क्योंकि क्या है, एक तो अपन पूरी फैमिली जो है एक्सटेंडेड से न्यूक्लियर हुई है, या अगर एक कंबाइंड फैमिली भी रह रही है परिवार में एक साथ, जैसे हमारा एग्जाम्पल दें तो जैसे मेरे पेरेंट्स साथ में हैं और मेरे दो बच्चे हैं, तो हमारी एक तरह की एक्सटेंडेड फैमिली है, पर वो एक तरह से न्यूक्लियर हो गई थी क्योंकि पेरेंट्स को मैंने प्रोटेक्ट करने के लिए थोड़ा उनको अलग रखता था। तो यही हर घर में हुआ है। आप अगर न्यूक्लियर हुए तो उससे भी सुपर न्यूक्लियर इसलिए हो गए हैं कि आप अपने रिश्तेदारों से मिलना बंद कर रहा है, आपने बाहर घूमना बंद किया है, आपने अपने फ्रेंड से घूमना घूमना बंद मिलना बंद किया है, बच्चे बाहर नहीं जा रहे हैं, बच्चे जो खेलते रहते थे वो नहीं गए। तो इसका जो होता है साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट बहुत ह्यूज है। आपका जो, अगर बच्चों की बात करें, क्योंकि मैं न्यूरोलॉजिस्ट हूँ, पीडियाट्रिक न्यूरोलॉजिस्ट, तो बच्चों में जो इम्पैक्ट मैंने देखा है उनकी ओवरऑल पर्सनालिटी डेवलपमेंट अफेक्ट हुआ है। स्कूल नहीं गए, school is a primary place where personality development होता है, वो चीज़ नहीं हुई क्योंकि उनने एक इम्पोर्टेंट ईयर, हाँ।
सर यहाँ पे एक मैं चीज़ पूछना चाहूँगी आपसे कि जैसे कि कहीं अगर बच्चा सोशलाइज होता है तो स्कूल होता है मोस्टली, तो एक जो टाइम होता है बच्चे का, ये, ये जो दो साल निकल गए या ढाई साल निकल गए, इसमें क्या होता है कि उसका पर्सनालिटी डेवलपमेंट भी होता है, साथ ही वो ग्रो करता है दिमाग से, लेकिन वो कहीं ना कहीं रुक गई ग्रोथ इस बार।
एब्सोल्युटली वो, वो उसी का इम्पैक्ट है कि उसी की उनका जो जैसी जो आपकी जो एक्टिविटीज़ होती हैं जो उसके पहले अपन नज़रअंदाज करते थे, या अपन सोचते नहीं थे कि और बच्चों की जो उनको जो टास्क दी जाते हैं, स्पीकिंग स्किल्स बढ़ाई जाती हैं, पब्लिक स्पीकिंग स्किल्स बढ़ाई जाती हैं, उनको जो प्रोजेक्ट दिए जाते हैं, वो सब बंद हो गए थे। तो उनका बिल्कुल, तो उनका एक जो डाइवर्शन होता था, जो एक एंटरटेनमेंट का जो सोर्स होता था, वो सब बंद हो गया था।
सब चीज़ें बंद हो गई, सब कुछ बंद हो गया उनका।
तो उसका जो इम्पैक्ट पड़ा है उस पर बच्चों में पर्सनालिटी चेंज आया है, बच्चों में डिप्रेशन, एंजाइटी के फीचर्स आए हैं, पर्सनालिटी डिसऑर्डर्स डेवलप हुए हैं, साइकोसोमैटिक डिसऑर्डर्स जो होते हैं उसमें वो भी काफ़ी उभर के आए हैं, सुसाइडल टेंडेंसीज बढ़ी हैं, और अपने जो जैसे जो बच्चे जो बड़े हैं जिनका जो करियर बनने के पॉइंट पे थे, उनको में एक इनसिक्योरिटी सी आई थी कि उनका आगे जाके क्या होगा।
ये बात बहुत सामने आई केसेस अभी कि मतलब बच्चे परेशान हैं कि अब कॉलेज क्या करें, आगे क्या होगा, जॉब मिलेगी नहीं मिलेगी, ट्वेल्थ इलेवेंथ खराब हो गया है, टेंथ खराब हो गया है, अब ऐसे में आगे अगर कॉलेज लेंगे तो कौन सा कॉलेज मिलेगा, ये बात है।
जी जी। कौन सा लेंगे एग्जैक्टली। और दूसरा ये लगता है कि ये डेढ़ साल में घर में बैठ के ऑनलाइन अपनी अपनी टीचिंग करी है, ऑनलाइन आपने अपने सब टास्क कंप्लीट करें जो एजुकेशनल टास्क होते हैं, आपको प्रैक्टिकल नॉलेज कुछ नहीं मिला। तो एक वो चीज़ जो मिस हुई है उसका भरपाई होना मुश्किल नामुमकिन है एक तरह से, क्योंकि जो बीएससी करके निकले हैं, जो बीए करके निकले हैं, या जो डॉक्टर्स को तो भी ट्रेनिंग मिली है, वो तो हॉस्पिटल जाते थे, जो इंजीनियर निकले हैं वो पिछले दो साल में तो उनको कुछ प्रैक्टिकल नॉलेज मिला नहीं।
मिस हो गई है।
तो एक जो जो है ये हमेशा डेफिशिएंट रहेगा जो मेरे को लगता है। उसकी कैसे वो आ, करेंगे वो समय बताएगा। हो सकता है एक्स्ट्रा लोग ट्रेनिंग लेते हैं, एक्स्ट्रा वर्क एक्सपीरियंस लेते हैं, कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ सीखते हैं, पर ये जो उनने मिस करा है वो हर एज ग्रुप का है। आप ये नहीं सोचिए कि जो निकले हैं अभी, जो छोटे बच्चे जो नर्सरी में जाते थे, जो प्ले स्कूल में जाते थे, उनके भी साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट ये दो साल में बहुत बड़ा है,
तो दो साल पीछे चला गया इंसान और वो कभी वापस भी नहीं आएगा समय, मतलब वो गायब हो गया, अभी स्किप हो चुकी है वो चीज़।
पीछे चला गया है, नहीं आ सकता वो। हम्म, जी
बिल्कुल। सर यहाँ पे एक और चीज़ है कि जैसे कि आपने बताया अभी कि बच्चों में इतना इफेक्ट हुआ, ऐसे में अगर हम बच्चों की बात कर रहे हैं तो कई सारे बच्चे ऐसे भी थे जिनके माँ बाप इस कोरोना काल में चले गए और उनके मतलब मैंने तो ऐसे भी केसेस देखे हैं जिनके दोनों माता पिता जो हैं दोनों नहीं रहे और बच्चे जो हैं आगे सर्वाइव कर रहे हैं जैसे तैसे, तो उनके लिए जो है काफ़ी डिप्रेशन भी था, साथ ही एक आर्थिक तंगी जो है वो भी देखने को मिली।
जी बिल्कुल बिल्कुल। जी जी।
तो ऐसे केसेस कैसे मतलब आगे बढ़ पाएँगे या फिर ऐसे लोगों के लिए कैसे एडवाइस है आपके पास कि ऐसे बच्चों को क्या करना चाहिए, कैसे माइंड जो है स्टेबल रखना चाहिए?
ये बहुत इम्पोर्टेंट है। एक्चुअली सबसे पहले तो ऐसे बच्चों को आइडेंटिफाई करना चाहिए, वेदर ये सरकार की तरफ से हो या सामाजिक संस्थाएँ जो प्राइवेटली और जो सोशल वर्कर्स होते हैं, उन लोगों को मेरे ख्याल से ऐसे बच्चों को आइडेंटिफाई, सरकार ने काफ़ी हद तक आइडेंटिफाई किया भी है और उनकी कुछ पॉलिसीज़ बनी भी है जो मेरी जानकारी में आई है कि इन बच्चों को कैसे प्रोत्साहन देना है, कैसे इनको सपोर्ट करना है, ये सब है। पर मुझे ये पेपर पे दिखी है मुझे, आ, पर ऐसा कुछ अभी तक दिखा नहीं है कि एक्चुअली इन बच्चों को कहीं ऐसा स्पेशल कुछ ट्रीटमेंट मिला है। पर ये पॉलिसीज़ हैं ज़रूर।
और यही एक पहला कदम होता है ना पॉलिसीज़ बनने का, और फिर उसमें फंडिंग होती है और फिर एग्जीक्यूशन होता है। तो मुझे इस बारे में जानकारी नहीं है अभी तक कि वो एग्जीक्यूट कैसा हो रहा है, फंडिंग ज़रूर आई होगी। तो मेरा यही सुझाव है कि ऐसे बच्चों को रेगुलर काउंसलिंग की ज़रूरत है, क्योंकि ये इनको आप ये नहीं कह सकते कि इनको कुछ न कुछ मानसिक बीमारी हो गई है क्योंकि इनने एक बहुत बड़ी चीज़ खोई है। तो ऐसा मैं लेबल नहीं करना चाहूँगा, पर हाँ उनमें कुछ ना कुछ प्रॉब्लम ज़रूर आएगी, क्योंकि इतना चीज़ बड़ी चीज़ किसी होना, डबल डिप्रेशन और हाँ सब चीज़ जो एक, क्योंकि एक बच्चा किस एक हद तक जब तक वो इंडिपेंडेंट नहीं हो जाता, काफ़ी पेरेंट्स पे डिपेंडेंट रहता ही है, चाहे वो फाइनेंशियल हो या साइकोलॉजिकल हो या इमोशनल हो।
वो भी डबल डिप्रेशन की कोरोना का भी असर ये भी। इमोशनल सपोर्ट
तो अगर ये चीज़ जाती है तो बच्चा एकदम एक तो शौक में रहता है कि ये क्या हो गया है। कई बच्चों को तो एहसास ही नहीं हो पाता कि क्या हो गया, बहुत मुश्किल होता है। तो ये चीज़ करके उनको आइडेंटिफाई करना है, उनके लिए एक प्रॉपर प्लान होना चाहिए कि जिसमें कि एक साइकोलॉजिकल सपोर्ट, एक financial support, educational support, emotional support और उनकी हर चीज़ जो इनकी ज़रूरत है वो किसी न किसी तरीके से पूरी हो। इतना बड़ा नंबर नहीं है जिनके बोथ पेरेंट्स गए हैं या सिंगल पेरेंट्स गए हैं, हाँ, जो कि अपन हैंडल नहीं कर सकते। नंबर ज़रूर लगता है कि काफ़ी लोग की डेथ्स हुई हैं, किसी ने किसी ने किसको खोया है, पर इतना बड़ा नंबर नहीं है कि जिसको इतना बड़ा अपना जो देश है जिसकी इकोनॉमी इतनी अच्छी, अब आप सेंसेक्स देख रहे हैं और इतने बड़े बड़े फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, भोपाल से लेके दिल्ली या बड़े मेट्रोज में इतने बड़े बड़े फाइनेंशियल प्राइवेटली और सरकार ओन्ड इंस्टीट्यूशन है जो इतना फंड इकट्ठा नहीं कर सके कि इन बच्चों को सपोर्ट नहीं कर पाए अपन। ये सोचने वाली बात है, ये करना चाहिए और जो सक्षम है उनको ज़रूर करना चाहिए कि ये एक ऐसा मौका है जो एक लॉन्ग टर्म जिसका इफेक्ट आएगा।
सर अब यहाँ पे अगर हम बात कर लें मेडिकल की तो कोरोना काल में डॉक्टर्स के लिए एक अच्छा एक्सपीरियंस रहा है और अब कुछ कह सकते हैं कि आगे जो कह सकते हैं डॉक्टर्स के लिए भी काफ़ी अपॉर्चुनिटीज़ खुल गई है सरकार को या फिर समाज को डॉक्टर डॉक्टर्स की एक नई कह सकते हैं कि एक आकार समझ में आया कि डॉक्टर्स का समाज में होना कितना ज़रूरी है। तो ऐसे में अब जो एस्पिरेंट्स हैं या फिर जो आने वाले मेडिकल स्टूडेंट्स हैं या फिर आने वाले डॉक्टर्स हैं हमारे, उनके लिए कोरोना के बाद क्या बदला, उन्हें क्या नया देखने को मिलेगा, इसके बारे में ज़रा बताएँ।
एक तो सबसे पहले आई थिंक उनको कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर हो गया है कि अगर आप डॉक्टर बन रहे हो तो it's life is not easy, है ना। आपको एक कमिटमेंट रखना पड़ेगा और आप नहीं चाहते हुए भी आपको काम करना पड़ेगा और आपको अपना बेस्ट देना पड़ेगा और इमरजेंसी सर्विस करनी पड़ेगी और आउट ऑफ वर्क आपको जाके जो आपका प्रोफेशन है वो आपको करना पड़ेगा। कई जो डेंटिस्ट जिनको मेडिकल फील्ड में वो जो सिर्फ डेंटिस्ट्री में अपना इंटरेस्ट रहते हैं, पर उनको भी कोरोना काल में कोरोना ड्यूटी करनी पड़ी, कोविड ड्यूटी करनी पड़ी, सभी को करना पड़ा।
सभी डॉक्टर्स को लगा दिया ड्यूटी
तो उनको ये अब ये समझ में आना चाहिए कि अगर आपको कुछ ऐसी परिस्थिति बनती है तो आपका एक रोल जो है एज अ डॉक्टर ज़्यादा है, ना कि एज अ स्पेशलिस्ट।
है ना? तो ये तो आपको कमिटमेंट लाना पड़ेगा और अगर आप इस फ़ील्ड में आए हैं तो आपको पूरा कमिटमेंट दिखाना पड़ेगा।
सर, यहाँ पे आप एक डॉक्टर हैं, आपने कई सारे केसेस कोरोना में देखे हैं, साथ ही आपने कई तरह के अलग अलग केसेस देखे हैं कोरोना से हटके भी, डिप्रेशन के केसेस देखे होंगे, कई सारे बच्चों के केसेस देखे होंगे। तो ऐसे में कोरोना के बाद जो लोग अब इतने परेशान हैं या फिर डिप्रेशन में, कई सारे केसेस हम डेली देख रहे हैं कि कुछ कुछ हो जाता है, भोपाल के कई केसेस हमने अभी कुछ दिन पहले देखे।
जी।
तो ऐसे में इन लोगों के लिए क्या आपका एडवाइस है, क्या आप एडवाइस करना चाहेंगे कि इन्हें इस डिप्रेशन से निकलने के लिए क्या करना चाहिए, दिमाग कैसे शांत रखा जाए, इन सब प्रॉब्लम्स को जो है फेस करने के साथ साथ हैंडल कैसे किया जाए?
जी। देखिए, कुछ भी कोई प्रॉब्लम आती है या कुछ एक तरह से जैसे हम एज डॉक्टर होते हैं तो एक हमें भी कभी कभी कुछ बैड news देनी पड़ती है। Bad news in the sense कि सपोज़ कैंसर ही फॉर एग्जांपल हमारे पास पेशेंट आए, हमने इन्वेस्टिगेशन करे कभी कभी रिपोर्ट्स हमारे पास पहले आती हैं तो सपोज़ हमें वो डिक्लेयर करनी है बैड news, तो उसके लिए इंसान प्रिपेयर्ड नहीं रहता। और कोविड भी कुछ ऐसी है, कोई कोई प्रिपेयर्ड नहीं था, हा? पर अपने सामने है वो परिस्थिति। तो एक एक जो होता है, एक, एक फ़ेज़ होता है कभी भी आ, एक बैड news या बैड कुछ ऐसी कुछ होता है अपने साथ, आ, कुछ अनचाहा होता है तो उसका फ़ेज़ होता है। जब आप सामने उसको फेस करते हो तो एक फ़ेज़ होता है एक्सेप्टेंस का, डिनायल का, रिजेक्शन का, और फिर अल्टीमेटली आप उसको एक्सेप्ट करते हो और डील करते हो। तो पहला जो होता है वो डिनायल होता है कि ये मेरे साथ नहीं हुआ है, ये मेरे साथ कैसे हो सकता है, ये नहीं होना चाहिए। और फिर उसके बाद जब आप डिनायल होता है उससे आप डील करते हो तो उसके बाद एक एक्सेप्टेंस का फ़ेज़ आता है जिसमें कि होता है हाँ अब हो गया है मेरे साथ। जैसे ये कोई टेस्ट की हमने डायग्नोसिस दिया, वो दस जगह जाके पूछता है कि ये हुआ है कि नहीं हुआ है। जब उसको लगता है हाँ हुआ है तो फिर उसको फिर धीरे धीरे वो एक्सेप्ट करता है। Once you accept then you have to deal. और डील करने के सबके अपने अपने अलग तरीके होते हैं। ये को आप बन, आप बता सकते हो कि आप सपोज आपको म्यूजिक सुनने का शौक, शायद आपको रिलैक्सेशन मेडिटेशन करने का आपका रिलैक्सेशन मीन है, या आप सो जाते हो, या आप एक्सेसिव खाते हो, ये सब चीज़ें होती हैं। पर हाँ, ऐसी कुछ चीज़ एक सोच अपनी बनानी चाहिए कि ये अपने साथ जो हुआ है ये कभी भी हो, फिर भी हो सकता है, और ये चीज़ अपन को ज़िंदगी में कुछ और रूप में भी आ सकती है, तो उसको कैसे डील करना है ये अपन को देखना है और उससे अपन को उभर के आना है और जो बेस्ट इससे आउटकम है वो अपन को अचीव करना है।
यानी कि कोई भी प्रॉब्लम अगर अभी फ़िलहाल कोरोना के वक्त में आई भी है तो उसे हम ऐसा लेसन लेकर रख चलें कि ये जो है ये हमें मजबूत बनाता है ना कि कमज़ोर।
मजबूत बनाता है ऑफ कोर्स।
बिल्कुल। सर, एक और चीज़ है यहाँ पर कि युवाओं की बात हमने कर ली, बच्चों की बात कर ली, कई कई ऐसी महिलाएँ भी रही हैं जो कि डिप्रेशन का शिकार हुई हैं और साथ ही जो घर को भी संभाल रही थी, जॉब भी कर रही थी, कोई डॉक्टर थी कोई महिला, तो वो भी काफ़ी चीज़ें कर रही थी।
जी।
तो ऐसे में आपके एक्सपीरियंस से और साथ ही आ, क्या लगता है कि ऐसी महिलाओं के लिए क्या एडवाइस रहेगी आपके पास कि इनके लिए एक अलग रिस्पेक्ट आती है अंदर से?
जी ज़रूर। कुछ ऐसी भी पेशेंट्स की मदर्स हमारे पास आती थी जिनके मुझे अच्छी तरह से याद है अभी भी वो दिखाने आते थे उनका पूरा परिवार कोरोना में काल में कोविड इन्फेक्टेड थे और उनका हस्बैंड जो वेंटिलेटेड थे मतलब इस तक इस हद तक और वो मदर अकेली आती थी बच्चों को लेके मेरे पास। तो मैं उनको और उनकी हिम्मत को मैं हमेशा अभी भी आती है कभी दिखाने मुझे तो मैं हमेशा उनको बताता हूँ और उनके हस्बैंड को लेके आती तो मैं बताता हूँ आपके बगैर इनने कैसे मोर्चा संभाला अपना। तो एज ए फैमिली जब ऐसी सिचुएशन आती है तो आ, मैंने देखा महिलाएँ जो होती हैं और वो काफ़ी स्ट्रांग हो जाती हैं। उनमें एक इनहेरेंट I think कुछ क्वालिटी होती है कि जो सिचुएशन को डील करना है तो एकदम से स्ट्रांग कैरेक्टर उभर के आता है और उस वही सब चीज़ों को होल्ड करके रखता है, वही एक फैमिली को होल्ड करके रखता है।
बिल्कुल।
मैंने ऐसा महसूस किया है इस कोविड हाँ बिल्कुल वही मैं उसमें पे एक एग्जांपल देना चाह रहा था।
आपकी वाइफ भी डॉक्टर है सर। बिल्कुल।
तो वो होल्ड उनमें कुछ एक इनहेरेंट क्वालिटी होती है कि वो सिचुएशन को बाँध के रखना और सिचुएशन को हैंडल करना और सब चीज़ का लोगों का ध्यान रखना साथ साथ बच्चों का ध्यान रखती थी, रोज़ हॉस्पिटल में जाती थी अपना बच्चों मतलब वेंटिलेटेड कोई हस्बैंड हो किसी का, आप सोच सकते हैं उनकी मानसिक स्थिति क्या होगी।
सभी को बाँध के रखने वाली।
और उस समय तो जो वेंटिलेटर पे जाते थे अच्छी news कम आती थी, तो पर उनने बड़ा संभाला अपने आप को। तो ये ऐसा होता है, तो महिलाएँ कुछ कुछ टूट भी जाती हैं, कुछ ऐसी भी आई थी जो एकदम सीवियर डिप्रेशन में जाती थी और उनको समझ में नहीं आता, तो बस फिर परिवार लोग उनको सपोर्ट करते थे।
बिल्कुल। ऐसे मतलब कई सारी सिचुएशन आई हैं तो बिल्कुल हमारे खास पेशकश शख्सियत में हमने आज जाना डॉक्टर रोहित जोशी की पूरी पर्सनालिटी के बारे में। साथ ही डॉक्टर के लिए आसान नहीं होता हर सिचुएशन से लड़ना, लेकिन यहाँ पर पेशेंट के लिए सिर्फ अपनी ड्यूटी नहीं निभाई उन्होंने, बल्कि एक कर्तव्य जो है वो भी निभाया। तो बिल्कुल यहाँ पर हमारी खास पेशकश में फिलहाल इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।